लोग अच्छो मेरा नाम हम और आपका स्वागत हमारी यूट्यूब चैनल इस्टी चैंपेन के अंदर तो जैसा कि आप जानते हो जो केम्पीटर फंडामेंटल का जो पेपर हुआ था आपका कल उसे समधित मांसुर के आपके सामने लेकर आया हूँ और ये पेपर जो कुल जिसके 50 अंग थे और सारे सारे 50 क्योशन किस कहे थे एमसी को आये थे और इस पेपर को पास करना आपको अनवार ये रूप से था तो चलो शुरू करते हैं अपना आज के क्योशन जो पहला क्योशन था वो क्या था CPU की full form क्या है तो CPU की जो full form होती है वो क्या होती है central processing unit तो इस क्योशन का जो सही आंसर होगा वो क्या होगा option नमर C होगा अब बढ़ते हैं दो नमर क्योशन की तरफ निमन लिखित में से कौन सा computer का मस्तिक्स होता है तो हम सब जानते है computer का मस्तिक्स किसको बोलते हैं CPU को बो semester के या फिर computer application का भी कुछ university में paper होता है अगर आप उसके विदार्थी हो तो इस वीडियो को पूरा देखीगा क्योंकि उसमें भी यही वाले परसन आते हैं ठीक है अब बढ़ते हैं तीसे नमर क्योशन की तरफ ALU के full form क्या है इंगलिस में बताते हूं अब आगे बात करें चार नमर क्योशन की तरफ ओप्रेटिंग सिस्टम का क्या उप्योग है तो देखो ओप्रेटिंग सिस्टम सबसे पहले मैं बताता हूं ओता है क्या आपके केम्प्यूटर के अंदर जो आप केम्प्यूटर चाले उसमें जो विंडो होती है उसको उप्रेटिंग सिस्टम मोलते हैं सारे के सारे पूरा का जो हाड़वेर है केम्प्यूटर का या कोई भी जैसे फोन हो गया उसमें Android वर्जन होता है तो यह भी क्या होता है पूर वेर्य कार्ण करते हैं वो किसके कर्ण करते है उस ऑप्रेटिंग सिस्टम के करने के लिए सभी के सभी की option इसमें सही है तो इस कुछन का जो सयांसर अगवो की option नमर दे होगा तो वापीश देख लो सभी संसाद्धनों का प्रबंदन करने के लिए काम में आता है उप्योग करता को और दो वापर राउटर का नाम सुना होगा या फिर वाई-फाई जोडते हैं तो उसमें राउटर लगाया जाता है ठीक है प्रेन्टर प्रेंटर निकालने के लिए कामाता है इस के नर आपको पता है proces चीजों को सकेन करने के लिए कामाता है और ओर मॉनिटर का जो सही आंसर अगव हो क्या option number A होगा अब बढ़ते हैं साथ number question की तरफ Linux क्या है Linux Linux क्या है तो यह एक परकार का क्या है operating system है ठीक है Linux operating system और open resource operating system यह भी मैं आपको बता देता हूं कौन सा operating system Microsoft के द्वारा बनाय गया है तो Microsoft किसके द्वारा बनाय गया Microsoft आप सभी को पता है Microsoft है वो बिल्गेट्स की कमपनी उसके द्वारा कौन सी जो ओप्रेटिंग system लॉंच क्या गया था विंडो लॉंच क्या गया था Android वर्जन है वह हमेशा आपके मोबाईर के अंदर मिलता है ठीक है Mac OS Apple कमपनी के द्वारा जो ओप्रेटिंग शिस्टम बनाएगा है उसका क्या नाम है Mac OS नाम है ठीक है और Linux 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 एक Open Operating System है जिसको मतलब हर कोई वेक्ति यूज़ कर सकता है मेरे साब से समझ में आ गया होगा यह परसन आपको अब बढ़ते हैं नौ नमर क्यूशन की तरफ निमल लिखित में से किस पर दूसरी PD के computer आदारित थे तो दूसरी PD के जो computer थे वह किस पर आदारित थे ट्रांजिस्टर पर आदारित थे अब मैं आपको दिरे-दिरे क्यूशन की तरफ एक operating system है तो operating system क्या आता है एक operating system होता है application software होता है तो इस क्यूशन का जो सही answer होगा C नमर क्यूशन होगा क्योंकि जो application software के रुप में ही काम करता है अब बढ़ते है ग्यारा नमर क्यूशन की तरफ operating system के संदर में जिवाई का क्या आर्थ है ग्राफिकल यूजर इंटरफेस तो इस क्यूशन का जो सही answer होगा वो क्या होगा option नमर C होगा अब बढ़ते हैं बारा नमर क्यूशन की तरफ operating system का मुख्य उद्धेस से क्या होता है जैसा मैंने पहले बता देता operating system क्या करता है hardware वा software और संसादनों को चलाने का काम करता है तो इस क्यूशन का जो सही answer होगा option नमर B होगा अब बढ़ते हैं तेरा नमर क्यूशन की तरफ निमल लिखित में से किस program का उप्योग assembly program में मसीनों को निर्देश देने के लिए किया जाता है तो देखो मैं आपको बताओ इसका अर्थ है वो program जो जितनी भी computer के अंदर काम करते हैं hardware काम करते हैं उनको निर्देश देता ह तो कौन सा इन में से निर्देश देता है वो देता है assembler अब बरते हैं चोदा नमर क्यूशन की तरफ कौनसी एक script ले बासा है तो script बासा इसमें कौनसी है java script यह important question है बहुत पर कुछा गया java script एक scripting बासा है ठीक है निमल लिखित में से कौनसी एक उचिस्तरी बासा है द किस पर अधारित है मैं आपको यह बता देता हूं है थोड़ा सापको मापको इस अंदर में थोड़ी जानकारी देता हूं क्योंकि computer आपको पता राजस्थान की आच है center किसी भी government की तरह करो उसमें क्यूशन जरूर आते हैं और यही इसी प्रकार के क्यूशन पूचे जात कोडिंग करते हैं तो वह कोडिंग कुछ और नहीं होती है बस यह होती है प्रोग्रामिंग लेंग्वेज होती है ठीक है तो जावा स्क्रिप्ट आज के दिन जितनी वेबसाइट निर्मित आप देखते हो गूगल पर आपने कोई वेबसाइट खोली जैसे SSID खोलते हो तो वेबसाइट व्रहवर चिए कि लिए किस प्रोटकॉल का प्रयोग किया जाता है तो किस होता है sttp का कियाजाता है अब के दो चीज मैंने कल आपको बताई थि दो प्रोटोकॉल होते da HTTP और HTTPS ठीक है HTTP होता ना वो तो होता है मतलब कोई भी प्रोटोकॉल का तो यूज क्या जाता है लेकिन जो कोई अवेद वेबसाइट होती है जिनको Google के दोरा verified नहीं क्या जाता है जिनने थोड़ा mislaneous माना जाता है उस परकार की website पर HTTP लगता है और सही website पर मेंसा HTTPS लगता है ठीक है तो इस क्यूशन को सही आंसर नमर भी होगा अब बढ़ते हैं 17 नमर क्यूशन की तरफ वेब ब्राउजर का मुख्यों जैसे क्या होता है तो वेब ब्राउजर का देखो क्या कारी होता है जितनी भी आप website चलाते हो वह अमेसा वेब ब्राउजर पर चलती है वेब ब्राउजर कौन से होते है जैसे गूगल है गूगल एक वेब ब्राउजर है यह review धूर घूम रहे ठीक है तो इनका काम क्या होता है वेब ब्राउजिंग पेजों को ब्राउज करना है परदस्रीध करना मतल geography यह उसंपर संगरित कर में अब बढ़ते हैं उस व्यक्ति का IP address stress कर लिया गया IP address internet पे एक अधारकाड की तरह है समझ में आ गया जैसे आपका अधारकाड आपका पैचान पत्र है उसमें आपका जो नमर दिया गया है बारायन का जो आपको नमर दिया गया वो आपकी पैचान नमर है कि बारत के अंदर एक व्यक्ति है इस पैचान नमर यह है उसी तरीके से इंटरनेट पर हर वस्तु को एक पैचान नमर दिया गया है उसको क्या बोलते है आई-पी बोलते है इंटरनेट प्रोटोकोल बोलते है और IP address आपका फोन बहुता है Google का हर एक डिवाइष होती है इंटरनेट पर सभी का IP address होता है कि अब बढ़ते हैं 20 नमर क्युशन की तरफ internet का उपयोग क्या है तो internet का किस चीज में उपयोग क्या जता है आपको पता है इन सब में से संचार करने भी संचार पुनर रखती करने मर और internet banking करने पर तो जो इसका सही answer को वो क्या होगा option अब बढ़ते हैं किस नमर क्युशन की तरफ e-commerce का अर्थ क्या है तो e-commerce का अर्थ क्या होता है electronic commerce अच्छा e-commerce होता है कि हम आपको यह भी समझा देता हूं आप जैसे कोई Amazon Flipkot Miso या कोई भी जो ओनलाइन shopping company होती है उसमें से आप कोई भी चीज खरीदते हो ज़रूरी नहीं आपको जितनी भी ओनलाइन कोई चीज खरीदते हो उसे e-commerce का जाता है ठीक है और जो वेबसाइट है जिने इन इन सब चीजों को चलाती है या अपने आपने रखके रखती है जिसे Amazon का example ले लो तो Amazon क्या है एक परकार का e-commerce platform है थीका तो इस question council option number ऑप्से अब बढ़ते हैं 22-name question की तरफ इंटरनेट का किसे का जाता है तो हम सब जानते है टीम ली को का जाता है अप बढ़ते हैं 23-name question की तरफ सोसल मीडिया साइटों पर DM का क्या आर्थ होता गा वैसे तो आप सब को पता है DM का आर्थ DM का आर्थ होता है डायेट मेसेज अब बढ़ता है 24 नमर क्यूशन की तरफ निमल लिखित में से कौन सा एक लोग पर ये networking साइट है समझ आ गया आप अपने डोकुमेंट है वो गूगल ड्राइव में रखते होंगे जो जीमेल का ही एक पार्टनर्सी प्रोग्राम होता है गूगल ड्राइव Amazon क्या है एक e-commerce साइट है ठीक है Wikipedia क्या है एक Wikipedia है वो collection of data को रखती है कौन वेक्ति क्या करता है एक नॉर्मल वेबसाइट है ठीक है तो आपको समझ में आ गया होगा इनसाइकलोपीडिया भी बोला जाता है Wikipedia को 25 नमर क्यूशन है cloud storage का मुख्य लाब क्या होता है तो देखो cloud storage का जो काम होता हो क्या होता है किसी यूटूबर के नाम से सुना होगा कि हमारे पर copyright strike आ गई या copyright आ गया होगा या फिर अपने कुछ भी ऐसा सुना हो copyright का तो copyright वास्त्विक्ता में होती क्या है देखो आज कोई भी वेक्ति है जैसे आप एक चित्र आपने कोई एक मानलो चितर बनाया ठीक है बहुर वो बहुत परसी चितर था जिसकी value करोडों में है मतलब ठीक है और आप किसी दूसरे वेक्ति ने क्या क्या वैसा ही चितर बना दिया और दुनिया में उसकी copy बेचने लगया तो आप क्या होगा नुकसान हो गया तो आप क्या करते हो उसका copyright लिरते हो मतलब हर एक देश के पास विदेश में एक international institute होता जो copyright देता आपको ठीक है आपने registration कर दिया कि यह चितर मेरे द्वारे बनाएगा इसके लाओ इस वेक्ति का कोई भी प्रियोग नहीं कर सकता है तो अब क्या होगा अगर उसके आपके द्वारा बनाएगा चितर अगर किसी और वेक्ति ने यूज गिया तो उस वेक्ति को उसके उपर जुर्माना लगेगा और उसको जितने उसने पैसा कमाई उसका कुछ इसा आपको भी देना पड़ेगा ठीक है तो आपको समझ में आ गए होगा यह क्या होता है रचनात्मक कारियों की यह कानूनी सुरक्ष होती है अब बढ़ते हैं 23 नमर क्यूशन की तरफ इमेल का क्या उद्व से होता है तो इमेल का क्या उद्व से होता है तवरीत पार्ट संदेश बेजना मैसेज को इंस्टेंटली बेजना अब बढ़ते है 23 नमर क्यूशन की तरफ निमल लिखित में से ओनलाइन बुक्तान नहीं है तो कौन सा ओनलाइन बुक्तान नहीं है हम सब जानते हैं क्रेडिट कार्ट से आपने कोई चीज़ें खरीद दियोंगे तो ओनलाइन बुक्तान करते हो आप इसी से ठीक है एक ही करत बुक्तान इंटरफेस यूपी आई ठीक है और यूपी आई को तो आपको आज को इंडिया में सबसे पॉपिलर चीज़ अगर इंटरनेट में बेंकिंग में हुई है वो क्या है यूपी आई है और पेपाल क्या है मैं आपको बता देता हूँ जैसे अपने फोन पे है ना वैसे ही इंटरनेशनल पे फोन पे हो गया पेटियम हो गया और जितने भी ये पेमेंट के जो माध्यम है वैसे ही इंटरनेशनल पर पेपाल है समझ में आगए आपको तो ये सबी के तिनों A, C, D के ओनलाइन बुक्तान के मोड है लेकिन केस्व साइबर खतरा कौन सा इस में से मोल वेर होगा क्योंकि मोल वेर है आपको पता है एक परकार का वाइरस होता है जो आपकी चीजे चुरा लेता है बाकि सोसल मीडिया तो इंटरेट के फाइदा है ट्राफिक जाम कोई संदर भी नहीं है मोसम की बोई सेवानी भी कोई साइबर खतरे से समंदीत नहीं है अब बढ़ते हैं तीस नमर क्यूशन की तरफ निमा लिखित में से कौन एक सुरक्षित वेबसाइट या पोर्टल है तो कौन सी है पोर्टल का संकेत क्या है तो तो तीस का जो सहियान सो रगा हो क्या होगा उप्सन नमर ए होगा तो मैंने देखो पहले बता दिया था । अगर किसी भी वेबसाइट के उपर लगा होता तो वह एक सही वेबसाइट है आप गूगल करोना उस वक्त देखना क्रोम में जाना और गूगल पर कोई भी वेबसाइट खोलना उस पर ऐसे लिखा होगा जैसे हम आपको एक्जंपल देता हूँ https.ssoid.com देखना आप आज जाके कि क्या लिखा होता है ठीक है और अगर कभी कभी आप कुछ वेबसाइट खोलोगे जिस पर गूगल खोलेगा नहीं समझे आगे एक आपका बलेक सा इंटरफेस हाजाएगा ऐसे समझ में नहीं आता तो आप करना अपनी SSO ID खोलके आप सभी समझ में आगे तो इस किस अगरोस की अप्सें नमर इह होगा अब बढ़ते हैं 31 किसन की तरफ निमल लिखित में से कौन सा सुरक्षीत ब्राउजिंग करने का एक आद्यत है इमेल से पासवर्ड जाजा करना यह तो नहीं हो सकता है बिल्कूल भी ठीक है बिना VPN वा सारवजनी Wi-Fi का प्रियोग करना बिल्कुल मत करना है यह तो जीवन में कभी भी वेबसाइट पर URL में HTTP की जाच करना है यह बिल्कुल सही है हना एंटिवाइरस ओटेर को सक्सम मनाना तो इस सुरक्षित ब्राउजिंग किसे समंदित है option number C से समंदित है अब बढ़ते हैं 32 नमर क्यूशन की तरफ computer परनाली यह नेटर की गेर अधिकर्थ पोज को क्या का जाता है जिसे नितिगत उप्योग में किया जाता है मतलब नितिगत का क्या अर्थ होता अवेद रूप से उप्योग किया जाता है तो यह कौन सा होता यह होता है एक किंग होती है तो इस क्यूशन का जो सहांसर को option number A होगा अब बढ़ते हैं 33 नमर क्यूशन की तरफ IT नितिगता मुख्य रूप से किस से समंदित है तो किस समंदित है IT प्रोदिगी किस समंदित प्रोदिगी को नितिगता की जिम्हिदारी से समंदित है अब पढ़ते हैं 34 नमर क्यूशन की तरफ OOS का है की open source software क्या होते हैं तो प्राप्ति की उच लागत के software होते हैं या फिर क्या होते हैं ये तो इस क्यूशन का चाहिए आंसर वह क्या हो क्या हो वानिज्य उप्योग के लिए विशेश अधिकार एक्सक्लूजी राइट कर सकति हो आपकी किसे वाइस से सरक्षा करती है तो बिल्कुल करती है CYBER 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 C खत्रों की रोक्ताम करना या उप्यूक्त सभी तो cyber सुरक्षा की क्या क्या इस question का उप्साइब नमर D होगा यह सभी की सभी चीज़े करी जाते हैं cyber सुरक्षा में आप अब बड़ते हैं 37 नमर question की तरफ कौन सा cyber attack PDT के डेटा को फिरोती के लिए encrypt करता है तो इसमें से कौन सा करता है सही answer होगा और क्या होगा इसमें से ए ओप्सन रेंसम वेर कि अब बड़ते हैं 33 नमर क्यूशन की तरफ देखो मैं बता देता हूं यह क्यूशन को थोड़ा आपको समझाता हूं क्या होते हैं देखो काफी बार एकर क्या करते हैं आप कोई भी बड़ी कंपनी मानने जैसे की आपने मानना की गूगल की कंपनी थी गूगल की कंपनी है उसको एकर ने हैक कर लिया ठीक है अब वो क्या करते हैं गूगल से डिमांड करेंगे कि मुझे आप ना 100 क्रोड रुपे दो तब ही हम आपकी जो वेबसाइट है उसको वापिस से खोल देंगे आपने काफी पार सुना होगा कि चाइना ने किया पाकिस्त अगया चैकर और उससे सारी वेबसाइट हैना वहा जाताथ है सर्वड डाउन हो जाते हैं और सारा डाटा अपने अप्लोड कर लेते हैं only और यgenesता उस data को प्रयोग फिर बेचने के लिए क्या जाता या फिर दूसरे देसोपर अटेक करने के लिए क्या जाता इस question का जो सही answer को क्या होता है ransomware virus का उपयोग करके hacker है ना वो cyber attack करते है और data की फिरोती के लिए encrypt करते है समझ में आ गया यह एक परकार की online kidnapping है तो यह किस virus के द्वारा की जाती है याद रखना ransomware के द्वारा की जाती है समझ में आ गया आपको आप बढ़ते है 38 नमर क्यूशन की तरफ बाकिये सारे भी बताऊंगा क्या क्या होते है 38 नमर क्यूशन की तरफ बढ़ते हैं phishing attack का उदे से क्या होता है तो phishing attack का उदे से क्या होता है आपका सब्देंसिल जानकारी को चुराना होता है देखो क्या होता है मैंने आपको बताया काफी बार आप जब कोई भी एप डाउनलोड करते हो तो उसमें allow का या do not allow का option आता है तो आप काफी बार लोग अंजाने में third party एप डाउनलोड कर लेते हैं Google से और उन्हें allow कर देते हैं आप वो क्या करते हैं आपकी जितने भी private चीजे होती है आपके contact नमर हो गया आपके द्वारा जो password लगाए गया फोटो गया वो सब चुरा लेते हैं समझ में आगया तो यह किस के द्वारा किया जता है यह phishing attack के द्वारा किया जता है या फिर ऐसे समझ लो काफी बार आपके पास ऐसा मेंसे जाता होगा कि आपको मिली एक लाख रुपे की लोटरी और आप इस लिंक पे क्लिक कीजिए तो आप लोटरी के चक्कर में उस लि OTP ना बताएं किसी भी URL पर लिंक पर क्लिक ना करें आप बढ़ता है 39 नमर क्यूशन की तरफ उस व्यक्ति को दोखे में डालने के लिए जिसने व्यक्ति ने अपनी गुपनियता जानकारी परदान करने के लिए आकरशित क्या उसे क्या का जाता है तो उसे का जाता है एक से कि सिंग हमला है को ठीक है मैंने बता दिया आठ्शे के एक्स्वलीयन कर दिया यह वही चीज है ठीक है क्या क्या होता है तो केंप्यूटर वाइरस का क्या होता है केंप्यूटर सिस्टम को अन्य पहुंचाना वो डेटा को चुराने के लिए अब बढ़ते हैं 41 नमर क्यूशन की तरह एक एक केंप्यूटर वाइरस के लिए किस सब्द का प्रियोग किया जाता है जो एक अन्य प्रोग्राम के अंदर छुपा होता है और वह प्रोग्राम चलाने चलाता है तो सक्री होता है तो वह क्या होता है केंप्यूटर वाइरस हां यह बहुत इंपोर्टेंट है इसका अंसर को क्या होगा इस पाई वेर होगा देखो अलग अलग परकार के यहां उपर वाले क्यूशन से मैं आपको कुछ चीजे समझाता हूँ यह सारे के सारे वाइरस के परकार है इसमें से कौन सा वाइरस क्या काम करता यह भी समझी सबसे परकार के वाले रेंसम वेर का तो मैंने बता दिया वह वाला होता है जो क्या करता है आपकी जानकारी वह कोई भी वेबसाइट पर जाएगा उस पर अटेक करेंगे और उसे चीजे तुरा लेंगे और उसके बदले पैसे मांगेंगे तो क्यूशन में पर पैसे महंगने की करके बाता है वहां पर रेंसम वेर करना ठीक है यह सीटे के लिए बहुत मैटाफोन परसन सारे यह सारे पर आता है स्पाईबे अब spyware क्या करते हैं यह मतलब कोई भी आपने app डाउनलोड किया यह बहुत जरूरी है आपने कोई भी app डाउनलोड किया या आप कोई भी website पर गए वहाँ पर यह जो virus पड़े होते हैं और वहाँ से आपके phone के अंदर आ जाते हैं आपने कोई भी app डाउनलोड किया उसके उपर कोई भग या वाइरस था वो अप के साथ आपके phone के अंदर आ गया और उसने क्या करते हैं आपके phone को आएक कर लिया तो इस परकार के जो app जो दूसरे थर्ड पार्टी app से आते हैं वो कलाते है spyware यहाँ पे एक spy spyware मतलब क्या होता है जसुसी वाले app और वो आपके नीजी जानकारी चुराते हैं याद रखना नीजी जानकारी और थर्ड पार्टी app से आने वालों को क्या बोलते हैं spyware बोलते हैं फेर तीसा नमर क्यूसर एड़ वेर अपने गूगल पर कोई website जाते हो तो वहां पे add दिखाई देते हैं और काफी बार आप उस add पर click कर देते हो गलती से हैं तो आप किसी तीसरी website पर चले जाते हो add भी दो परकार की होते हैं एग add होते हैं जो Google के द्वारा चले जाते हैं जैसे आपने कोई भी सरकाय रिजल डोट कोम खोली तो उस पर जो एड दिखाए गया है वह Google के द्वारा लगाए गया है और वह एकदम authentic एड है लेकिन काफी आप कुछ गलत वेबसाइड़ों पर जाते हो और उस पर एड दिखाया जाता है और अगर वह आप उस पर क्लिक कर वारा आपको दिखाय जाता है और उसके द्वारा वाईरिस आपके प्लों की और आता है समझे आ गया Malware व्यर एक ऐसा वariस होता है जो आपके फॉन के अंदर आपने और या एंड आपको पुण को क्या कर देता पूरन रूप सेиковे क्पर आपको देख होगा आपका phone एपर त्यासी तूप से मतलब बहुत ज़्यादा गरम हो रहा है अचानक से चलते-चलते सुईचोफ हो रहा है समझ में आगा अगर storage की problem के लावा अगर storage भी सही है और फिर भी आपका phone चलते-चलते सुईचोफ हो गया बहुत ज़्यादा से काम करते हैं ठीक है आप बढ़ते हैं 32 नमर क्यूशन की तरफ computer virus कैसे फ्यलता है तो computer virus कैसे फ्यलता है देखो इसमें ना कि कई आंसर हो सकते हैं USB drive के मादेम से बहुतिक परसान के जरी ऐसे भी फ्यल सकता है हाना option नमर पी है email attachment रोल लिंक के द्वार यह तो फ्यलता है आपने देखा काफी बार आपको का गया email के अंदर जो spam में जो email आती है उनको आपको कभी भी उस पर अगर कोई link आता तो उस पर कभी किलिक नहीं करना चाहिए computer के गटकों को अधिक गरम करने पर यह नहीं हो सकता ठीक है system setting को संसोधित करने पर तो देखो ऐसे नहीं आ सकता इस question का सहयांसर option a भी हो सकता है लेकिन ज्यादा सहयांसर होगा वह क्या option नमर बी होगा तो इस question का वैसे सहयांसर के option नमर भी है अब बड़ते 23 नमर क्यूशन की तरफ किस परकार के password अमले में उप्योग करता को दोखे में डालने के लिए दोखा दड़ी email या संदिश वेज़ा जाता है ताकि वो password परकट करें तो इसमें से किसमें किया जाता है phishing अमले में किय जाता है तो इस question का जो सही answer को option नमर ए होगा अब बढ़ते हैं 34 नमर क्यूशन की तरफ साइबर अमले में डियोस का क्यार्थ होता है अब मैं आपको दो चीजे बता दूंगा डियोस होती क्या चीजी है देखो computer के पास हमें दो चीजे डियोस होती है सब से पर तो पहले च किसी website पर गए और वहां पर आता pop-up 101 देखा होगा आपने काफी बार user not found ऐसे आता एक user not found या फिर कुछ ऐसा website मेरे दिमाग से निकल गया है लेकिन वहां पर 101 आता कुछ pop-up किसे जैसा दिखाता और website नहीं खुलती है तो काफी बार लोग क्या करते हैं जैसे कोई website थी यह बहुत जरूरी important चीज़ है जैसे कोई भी एक Amazon है Amazon ने एक plan बनाया कि वह 12 बज़े अपनी एक sell शुरू करेगा summer sell शुरू करेगा तो काफी बार लोग क्या करते हैं दूसरी company के hacker क्या करते हैं उस पे ना 12 बज़े क्या करेंगे अपने बहुत ज़्यादा virus बेज देंगे मत समझ भी आ गया server down हो जाएगा तो क्या वेबसाइट चलनी बंद हो जाएगी और वहां पर क्या दिखने लग जाएगा pop-up 101 ऐसा कुछ आता है वह दिखने लग जाएगा ठीक है तो यह कौन सा होता है इसका कारण क्या होता है इसका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा इधर करके देखा हाँ ओप्सन नमर सी होगा सेवा से इनकार करना तो वेबसाइट चलनी बंद हो जाएगी इस कारण वह क्या होता है ओप्सन नमर सी होता है लेकिन इसकी फुल फॉम डियोस की फुल फॉम एक और भी होती है क्या होता है डिस्क ओपरेटिंग सिस्टम क्या होती है डिस्क ओपरेटिंग सिस्टम समझ में आ गया तो इसक्रिशन का जो ओपरेटिंग सिस्टम के लिए पूछे तो इसका जो सही आंसर होता वो क्या था डिसकोपरेटिंग सिस्टम लेकिन साइबर सुरक्षा के मामले में पूछा गया है तो इसका आंसर हो है सही आंसर है वो क्या हो अप्शन नमर C डिनायल अप्शरीज लेकिन इस क्विशन का जो सही आंसर को अप्शन नमर C होगा तो काफी कन्फ निमा लिकित में से कौन सा एक सक्रिय सुरक्षा का उपाय है तो कौन सा इन वे से जो 47 नमर 46 नमर क्यूशन उसका सही आंसर क्या होगा मालवेर अमले के लिए अंटिवायर सोफ्टेयर को स्थापित करना अब बढ़ता है 47 नमर क्यूशन की तरफ साइबर सुरक्षा में एंक् लिए बनाना 47 नमर क्यूशन का सही होगा आप देखो एक चीज बताते हो वाटसप जब आप खोलते हो ना तो उसमें कभी ऑपर देखना उसमें क्या लिखा होगा इंक्रिप्ट एसक्रिप्ट हाना ऐसा आपने दिखाना वहाँ पर इनक्रिप्ट होगा है हाना उसका पर फैडाश्प पर जा कि खोलना उपर लिखेगा आपकोगए इंक्रिप्शा क locks संपतिया क्या है यह काफी इंपोर्रेंट था लेकिन इस क्यूशन स्कुन से आसर हो क्या होगा इस क्विश्चन का शो तो देखो data तो आपको पता है देखो asset होता ही होता है software भी होता है यह दोनों की option में change है इस इन दोनों की options में तो मेरे साब से तो इसका जो सही answer हो रहा है वो क्या आना चाहिए C option आना चाहिए cable software नई यह तो सही होता है option number D आना चाहिए मेरे साब से इस question का और बाक्य answer के आगी तब देखेंगे 49 question है cyber सुरक्षा में संपत्ति के कौन से से परकार नहीं है तो कौन सा नहीं है इस में से वो नहीं है करम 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 सब्सक्राइब अब बढ़ते हैं पचास नमर क्यूशन की तरफ आइडेंटी चौरी का मुख्य उद्धे से क्या होता है खातों में अधिकर्थ पूज को प्राप्त करना तो इस question का जो सही पूज़े से नहीं होता है हर चीज आपको समझ में जरूरी होती है धन्यवाद